हापपड जन्पत के छेतर गराम बक्सर में हल्स फाइरिंग के दोरान एक यूते की गोली लगने से मौत हो गई आपको बताते कि सिंभावली थाना चेतर के गराम बक्सर में अपने छट से साधी में घुर्टडी देख रही उती को दुलह पक्स रिष्टेदार दवारा फाइरिंग करने से गोली लग गई जिसकी मेरेट अस्पताल में ले जाते समी मौत हो गई वहीं पुलिस ने मौके पर पहुंच कर सब को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेज़ दिया इसमें आज थाना सिंभावली के बक्सर कस्वे में मुस्तेहसन सनौफ शकील इनकी बारात निकल रही थी जो पटना मुरादपुर गाउं है हापुर देहात कोतवाली शित्र में वहाँ जानी थी लवग 11.30 बजे के आसपास बरात जब निकल रही थी उसी समय जो दूले हैं दूले के एक रिष्टेदार जो उसके रिष्टे में बहनोई लगते हैं ताउ के दामाद हैं उनके द्वारा फाइरिंग की घटना की गई फाइरिंग में जो गली में घर के उपर च्छत में एक 20 वर्षिय यूती मुस्कान खड़ी हुई थी मुस्कान डॉर्टर अफ इं पुलिस ने पीडिता को हस्पिटल पहुचाया है वहां से ततकाल उन्हें रैफर किया गया मेरेट के लिए रास्ते में मुस्कान की जैसे ही पुलिस को सूचिना प्राप्त हुई है पुलिस ने तुरंत आरोपी की गरफतारी के लिए टी में रवाना हुई है मृतका है उसके पिता की तहरीर पर अभयोग पंजिक्रत कर लिया गया है और आगे की वैधानिक करवाई इसमें की जा रही है क्या नाम है प्राप्त मिरे नाम इंतिजार है आप लड़की को हूँ है मैं लड़की का पापा हूँ क्या मामला हुआ था जिसमें लड़की मामला यह था यहां पर बरात जानी थी रात मंढा था खुश तो गोड़की लड़केगी और हर्स फाइरिंग मेरी बेटी के गोली लगी आपकी बेटी का हाँ तिससा मेरी बेटी चत पर सद तूर्च ने जेख रही थी अब निचे स झाल